नमस्कार, मैं हूं आपके साथ संदीप कुमार मिश्र और आप देख रहे हैं साप्ताहिक राशिफल। साप्ताहिक राशिफल के आज के भाग में हम जानेंगे किस प्रकार से करनी है हमें अपने दिन की शुरुआत, कैसे हमारा दिन बन सकता है और भी बेहतर, और क्या कुछ है खास। आज हम चर्चा करेंगे गुरु के बारे में। गुरु हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करते हैं। गुरु जब हमारी राशि में, हमारी कुंडली में जब मजबूत और शक्तिशाली होते हैं, उच्च घर में होते हैं, तो क्या प्रभाव होता है, और जब गुरु कमजोर होते हैं तब हमारे जीवन पर क्या कुछ प्रभाव पड़ता है। इन सभी विषयों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आचार्य प्रदीप राहल जी। प्रदीप जी, आपका बहुत स्वागत, अभिनंदन। चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं साप्ताहिक राशिफल के बारे में हमारी बारह राशियां क्या कहती हैं, और साथ ही ये भी जानते हैं कि गुरु का क्या प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। लेकिन सबसे पहले बारह राशियां।
तो बात करते हैं पहले मेष राशि के बारे में। तो मेष राशि के जातकों के सबसे पहले अगर उनके स्वभाव की मैं बात करूं तो इस सप्ताह कुछ हद तक उनका स्वभाव जो है कॉन्फ्लिक्ट पर्सनैलिटी टाइप का रह सकता है। यानी कि अचानक अचानक से जब भी कोई आपसे बात कर रहा होगा या कोई आपका किसी काम को कर रहे होंगे तो अचानक से आपके टेम्परामेंट में चेंज आ सकता है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं तो जो आपका सामाजिक जीवन है, जो आपका पारिवारिक जीवन है और जो आपके संतान पक्ष से जुड़ा हुआ पहलू है, उन्हीं सभी मुद्दों पर आपको फेवरेबल रिजल्ट मिलने वाले हैं। यानी कि आप कुछ अपने दोस्तों के साथ कुछ मौज मनोरंजन वाली कुछ यात्राएं कर सकते हैं सप्ताह के स्टार्टिंग में। इसके बाद आपका जो डोमेस्टिक लाइफ है वो अच्छा रहने वाला है। जो आपके संतान पक्ष से जुड़ा हुआ आ, कोई भी पहलू है, अगर कोई भी सं, आपकी कोई संतान किसी भी प्रकार की परीक्षा में भाग ले रही है या उनकी शादी होनी है या वो नौकरी से संबंधित अपना अपने जीवन में कुछ चेंज चाह रहे हैं तो वो सारी उनके अनुकूल होने वाली है। तो यानी कि संतान से आपको सुखद समाचार मिल सकते हैं। इसके साथ साथ जो आपका प्रोफेशनल लाइफ भी है, अगर आप बिजनेस वर्क से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, अगर आप कोई व्यवसाय करते हैं तो वहाँ पर भी आपके बिजनेस में काफ़ी एक्सपेंशन के चांसेस हैं। यानी कि इस हफ्ते में आपका बिजनेस एक्सपेंड करने वाला है। या अगर आप नौकरी भी करते हैं तो वहाँ पर भी आपके अनुकूल रिजल्ट आने वाले हैं। आप जो भी कार्य करते हैं वहाँ पर आप अपना हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे और उसकी वजह से आपको मान सम्मान की भी प्राप्ति होगी। सिर्फ आपको जो ध्यान रखना है वो अपने टेम्परामेंट पर रखना है, यानी कि आप जल्दबाजी में आके कुछ भी ऐस, आ, किसी को कुछ बोल ना दे, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत कठिनाइयों का आपको सामना करना पड़ सकता है। अदरवाइज मेष राशि के जातकों के लिए सप्ताह हर प्रकार से अच्छा ही रहने वाला है।
अब बात करते हैं वृष राशि के जातकों के लिए। तो वृष राशि के जातक इस सप्ताह देखेंगे कि उनके अंदर जो बात करने की क्षमता है वो बढ़ गई है। वो इस सप्ताह मैं ये कहूँ कि थोड़े बड़बोले भी रह सकते हैं, थोड़े अधिक बातूनी रह सकते हैं इस सप्ताह पर। तो आपको चाहिए कि थोड़ा सा कंट्रोल में रह के आप बातें करें या थोड़ी कम बातें करें, अदरवाइज तो जो आपके आस पड़ोस के लोग हैं वो आपको बातूनी कह सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं आपके फाइनेंस की बात करता हूं तो फाइनेंस आपका सुदृढ़ होने वाला है, आपकी सेविंग्स बढ़ने वाली हैं, कुछ ना कुछ ऐसी आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली हैं जिसकी वजह से आपका फाइनेंस सुदृढ़ होगा, बढ़ेगा आपका फाइनेंस और सेविंग्स भी आपकी बढ़ने वाली है। इसके साथ साथ जो आपका जॉब से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, ऐसा हो सकता है कि उनके जॉब अगर वो ट्रांसफ़र की कोई उम्मीद लेके बैठे थे या ट्रांसफ़र के लिए आप अप्लाई करा किया हुआ था और अभी तक आपको ट्रांसफ़र नहीं मिला था, तो इस सप्ताह आपको फेवरेबल रिजल्ट मिल सकते हैं, यानी कि इस सप्ताह आपका ट्रांसफ़र हो सकता है। इसके साथ साथ अगर आप किसी ऐसे फील्ड से जुड़े हुए हैं जैसे सोशल मीडिया से अगर आप जुड़े हुए हैं, डिजिटल मीडिया से आप जुड़े हुए हैं, या कुछ भी ऐसा कार्य करते हैं जिसमें आपको ऑनलाइन अपने आप को रिप्रेजेंट करना पड़ता है या पब्लिक प्लेटफॉर्म पे जाके आपको बोलना पड़ता है, तो वहाँ पर भी आपके अनुकूल रिजल्ट आने वाले हैं। यानी कि वृष राशि के जातकों के लिए सप्ताह फाइनेंस की दृष्टि से, जॉब की दृष्टि से, बिजनेस की दृष्टि से या अपने आप को प्रेजेंट करने की दृष्टि से हर प्रकार से अच्छा रहने वाला है। सिर्फ आपको थोड़ा कम बोलने की आवश्यकता है। तो आइए अब बात करते हैं मिथुन राशि के जातकों के लिए। तो मिथुन राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह मिला जुला रिजल्ट लेकर आने वाला है। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं आपके पिछले सप्ताह जो कुछ आपने हेल्थ से जुड़ी हुई समस्याओं का सामना किया होगा, तो इस सप्ताह वो आपको समस्याएं आपका पीछा छोड़ देंगी, यानी कि इस सप्ताह आपकी हेल्थ इंप्रूव होने वाली है और आप अपने सारे काम सुचारू रूप से कर पाएंगे। इसके साथ साथ कुछ ना कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलने वाली हैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ पे, जहाँ पे अपना आप दमखम दिखाने वाले हैं और वहाँ पर आप एक नए सितारे की तरह उभर कर सामने आएंगे लोगों के। तो मिथुन राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह हर प्रकार से अच्छा रहेगा, चाहे वो उनकी प्रोफेशनल लाइफ की बात हो, पर्सनल लाइफ की बात हो, उनकी हेल्थ की बात हो, काफ़ी इंप्रूव होने वाली है और विशेष रूप से आप एक मेंटर के तौर पर, एक गाइड के तौर पर उभर के आएंगे। तो बात करते हैं कर्क राशि के जातकों के लिए। तो कर्क राशि के जातकों के लिए सप्ताह की शुरुआत थोड़ी सी नकारात्मक रूप से होने वाली है। ऐसे में आपको मानसिक रूप पे काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, विशेषकर हेल्थ से जुड़ी हुई समस्याएं। हेल्थ से जुड़ी हुई समस्याएं या तो आपकी माता को या आपको पिता को विशेष रूप से रह सकती हैं। यानी कि कर्क राशि के जातकों को अपने माता पिता की हेल्थ के लिए कॉन्शियस रहने की आवश्यकता है। अगर किसी भी प्रकार की वो बीमारी से इस समय गुजर रहे हैं, कोई भी उनको छोटी मोटी कोई बीमारी है, तो उसका प्रॉपर डायग्नोसिस कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इसके अलावा अगर इन चीज़ों पे आप ध्यान रखते हैं, अपने माता पिता की हेल्थ पे ध्यान रखते हैं, उसके अलावा जो आपकी प्रोफेशनल लाइफ है वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। विशेषकर जो आपके सीनियर्स हैं, जो आपके बॉस हैं, वो आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे आपके हर मैटर में। मान लीजिए कि आपका कोई भी ऐसा प्रोफेशन है जहाँ पे आपको अपने मेंटर की आवश्यकता पड़ती है, अपने सुपीरियर की किन्हीं भी कारणों से आवश्यकता पड़ती है, तो वो आपको फुल सपोर्ट करने वाले हैं, जिसकी वजह से आपको मान सम्मान की भी प्राप्ति होगी, आपका फाइनेंस भी बढ़ेगा। इसके साथ साथ जो आपका स्पाउस है वो भी आपके साथ खड़ा हुआ नजर आएगा पूरा सप्ताह, यानी कि हर प्रकार से ये सप्ताह अच्छा रहेगा। सिर्फ आपको ध्यान रखना है अपने माता पिता के स्वास्थ्य का, उनकी हेल्थ का। अगर वो आप मैनेज कर लेते हैं तो ये सप्ताह हर प्रकार से आपके लिए अनुकूल रिजल्ट ही लेकर आने वाला है। अब बात करते हैं सिंह राशि के जातकों के लिए। तो सिंह राशि के जातकों के लिए सप्ताह थोड़ा सा नकारात्मक रह सकता है, विशेषकर आपकी खुद की हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके साथ साथ जो आपका स्पाउस है, जो आपका लाइफ पार्टनर है, उनसे मतभेद के चलते हुए, यानी कि अगर आपके किसी भी प्रकार के मतभेद अपने पार्टनर से हैं तो वो काफ़ी डिजास्टर फॉर्म ले सकते हैं, काफ़ी अब वो बातें आगे बढ़ सकती हैं, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई छोटा मोटा कोई रोग है, कोई बीमारी है, तो उसको आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। ये दोनों पहलू आपको इस सप्ताह विशेष रूप से डिस्टर्ब कर सकते हैं। इसके अलावा जो आपका बाकी के पार्ट हैं, चाहे वो फाइनेंस का हो, चाहे वो बच्चों का हो, चाहे वो घर से जुड़ी हुई चीज़ें हों, चाहे वो आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो, वो सारी चीज़ें बैलेंस रहेंगी। लेकिन चूंकि आपकी खुद की हेल्थ और आपके स्पाउस के साथ आपके झगड़े हैं, तो ये इतने सारे विकराल रूप ले सकते हैं कि बाकी सारी चीज़ों में आप ऑटोमेटिकली थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस फील करेंगे या आप उन पर ध्यान नहीं दे पाएंगे। अगर इन दोनों चीज़ों को आप मेंटेन कर लेते हैं, बैलेंस कर लेते हैं, तो बाकी सारी चीज़ें आप देखेंगे कि आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगी। विशेषकर अगर आप कोई ट्रैवल करना चाहते हैं फॉरेन से जुड़ी हुई किसी भी मैटर को लेके, तो वो आपके अनुकूल रहने वाला है, तो आपको उस पर विचार जरूर करना चाहिए। तो सिंह राशि के जातकों के लिए सप्ताह मोटे मोटे तौर पर ठीक ठाक रहने वाला है। सिर्फ आपको अपने स्पाउस के साथ और अपनी हेल्थ का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता पड़ने वाली है। अब बात करते हैं कन्या राशि के जातकों के लिए। तो कन्या राशि के जातकों के लिए सप्ताह विशेष रूप से आपको अच्छे रिजल्ट लेके आएगा अगर आप किसी भी ऐसी फील्ड से जुड़े हुए हैं जहां पे आपको टारगेट असाइंड होते हैं, यानी कि अगर आप सेल्स एंड मार्केटिंग से जुड़े हुए व्यक्ति हैं तो वहां पर एक आप सितारे की तरह उभर के आने वाले हैं और जितने भी आपको टारगेट्स दिए गए होंगे, जितने भी आपकी गोल शीट्स होंगी, उनको आप ओवर अचीव इस सप्ताह करने वाले हैं। इसके साथ साथ जो आपका ससुराल पक्ष है, चाहे वो मेल के केस में है या फीमेल के केस में, वो कुछ कुछ मुद्दों पर आपको आपका सहयोग करता हुआ नजर आएगा, यानी कि आपको अपने ससुराल पक्ष से विशेष रूप से इस सप्ताह सहयोग मिलने की उम्मीदें हैं। इसके साथ साथ जो आपकी वाइफ है वो भी आपके सपोर्ट में खड़ी हुई नजर आएंगी, यानी कि कन्या राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह हर प्रकार से अच्छे रिजल्ट लेकर आने वाला है। यानी कि अगर आप जॉब से जुड़े हुए व्यक्ति हैं तो वहाँ पर आप बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाले हैं। आपका ससुराल पक्ष आपका सहयोग करने वाला है, आपका स्पाउस आपका सहयोग करने वाला है। यानी कि हर प्रकार से इस सप्ताह को आप अचीवमेंट की तरह देख सकते हैं। हर प्रकार हर तरीके से आपको अचीवमेंट मिलने वाले हैं। तो अब बात करते हैं तुला राशि के जातकों के लिए। तो तुला राशि के जातकों के लिए सप्ताह अमूमन अच्छा रहेगा। सबसे पहले आपकी शुरुआत होगी कुछ धार्मिक यात्राओं के साथ। इस सप्ताह आपकी धार्मिक यात्राएं होंगी। इसके साथ साथ जो आपके पिता हैं वो आपको विशेष रूप से सहयोग करने वाले हैं। जितना आप उनसे पूछकर इस सप्ताह कार्य करेंगे वो सारे कार्यों में आपको सफलता मिलना सुनिश्चित है। यानी कि आपके अपने पिता से लाभ आपको मिलने वाला है। इसके साथ साथ आपके अपने पिता से संबंध संबंध मधुर होने वाले हैं। कुछ धार्मिक यात्राएं आपकी होने वाली हैं और सप्ताह के अंत तक आते आते आपको नेम एंड फेम की प्राप्ति होगी, वो भी आपकी प्रोफेशनल लाइफ में। यानी कि कुछ कार्य आपने ऐसे किए हैं पिछले बीते दिनों में जिसमें इस सप्ताह आपको आप, आपके अवार्ड से या आपके पुरस्कारों से आपको नवाजा जाएगा। यानी कि वर्क प्लेस पे आपको मान सम्मान की प्राप्ति होने वाली है। इसके साथ साथ अगर आप कोई भी वाहन या भूमि लेने का सोच रहे थे और अभी तक आपका वो सपना पूर्ण नहीं हुआ था, तो तुला राशि वाले इस सप्ताह अपने इस सपने को पूरा करते हुए नजर आएंगे। आपकी वो इच्छा भूमि खरीदने की या वाहन खरीदने की पूर्ण होती हुई नजर आती है। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए। तो वृश्चिक राशि के जब जातकों के लिए सप्ताह की शुरुआत थोड़ी कहासुनी के साथ होने वाली है, जिसकी वजह से आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मानसिक तनाव आने वाला है, या इसके साथ साथ आपको कुछ फाइनेंशियल नुकसान भी इसके चलते हो सकते हैं। यानी कि ऐसा हो सकता है कि आप अपनी अपने आप को सही सिद्ध करने के लिए या सिर्फ अपनी बात को मनवाने के चक्कर में आप अपना काम खुद ही बिगाड़ लें इस सप्ताह, और आपको उसकी वजह से फाइनेंशियल लॉस भी हो और इसके साथ साथ आपको मानसिक पीड़ा का भी सामना करना पड़े। तो आपको सलाह ये दी जाती है कि आपको इस सप्ताह जितने भी डिसीजंस लेने हैं उसमें अपने किसी जानकार से जो उस फील्ड में एक्सपर्ट हो, जो भी आप कार्य कर रहे हैं उनसे प्रॉपर आप सलाह मशवरे के बाद ही कोई डिसीजंस लें, अदरवाइज तो आपको पछताना पड़ सकता है। क्योंकि राहु भी आपके फिफ्थ हाउस से इस समय ट्रांजिट कर रहे हैं, तो ऐसा हो सकता है कि जो आपकी सोचने की क्षमता है या जो आप जिस प्रकार से सोच रहे हैं उनमें किसी ना किसी किसी ना किसी प्रकार के भ्रम आ सकते हैं, आप द्वंद्व रह सकता है आपके माइंड में। तो अच्छा होगा कि अगर ऐसे में आप किसी से डिस्कशन करें, किसी से सलाह लें और उसके बाद अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट करें, अदरवाइज तो ये सप्ताह काफ़ी ज़्यादा नकारात्मक आपके लिए रह सकता है। अब बात करते हैं धनु राशि के जातकों के लिए। तो धनु राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह विशेष रूप से फाइनेंस की दृष्टि से अच्छे रहने वाला है। जो भी आपकी सेविंग्स हैं वो बढ़ने वाली हैं। सेविंग्स भी आपकी कुछ इनहेरिटेड प्रॉपर्टी आपको मिल सकती है, ससुराल पक्ष से आपको कुछ फ़ायदा हो सकता है, पत्नी से कुछ आपको फाइनेंशियल गेन्स हो सकते हैं, यानी कि उनमें किसी उनके प्रोफेशन में उनको तरक्की मिल सकती है, जिसकी वजह से आपका फाइनेंस बढ़ सकता है, यानी कि आपकी सेविंग्स में उछाल आ सकता है। इसके साथ साथ जो कुछ अभी तक आपकी हेल्थ से जुड़ी हुई समस्याएं चल रही थी, तो इस सप्ताह आप देखेंगे कि उनमें इम्प्रूवमेंट आपको मिलता हुआ नजर आएगा। यानी कि धनु राशि वाले जातक इस सप्ताह अपने स्वास्थ्य से लेकर अच्छे रिजल्ट में उनको मिलने वाले हैं, एक अच्छी लाइफ आप जीने वाले हैं। इसके साथ साथ फाइनेंशियल गेन्स आपको होने वाले हैं, आपकी सेविंग्स बढ़ने वाली हैं तथा संतान पक्ष से भी आपको किसी ना किसी प्रकार का कोई ना कोई एक शुभ समाचार डेफिनेटली मिल सकता है। इसके साथ साथ जो आपके नियर नियर वंस हैं, जो डियर वंस हैं आपके, जो आपके कलीग्स हैं या आपके जो खास दोस्त हैं, उनसे भी आपको कुछ सहयोग की उम्मीद की जा सकती है। तो धनु राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह कुल मिलाकर अच्छा रहने वाला है। तो मकर राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह भी विशेष रूप से अच्छा रहने वाला है। जिस प्रकार से आपका पिछला हफ्ता काफ़ी अच्छा गुजरा है, उसी प्रकार से ये सप्ताह भी आपके लिए चार चांद लगाने वाला है। विशेष रूप से आप अगर आप व्यवसाय वर्ग से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, अगर आप कोई अपना व्यापार करते हैं तो वहाँ पे आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। विशेषकर अगर आप कोई पार्टनर अभी अपने लिए ढूंढ रहे थे, अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए कोई पार्टनरशिप अगर आप करना चाहते थे, तो वो पार्टनर आपको इस सप्ताह मिल सकता है और आपके बिजनेस को एक्सपेंड करने में वो मदद कर सकता है। इसके साथ साथ अगर कोई आपका मैटर चल रहा था जिसमें आपको अभी तक सफलता नहीं मिली थी, विशेषकर आपका कोई लीगल मैटर था जिसमें आपको कोई सफलता नहीं मिल रही थी या कोई आपको सहयोग मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा था सरकार से, तो इस सप्ताह ऐसा हो सकता है कि आपको सरकार की तरफ से या अपोजिशन पार्टी की तरफ से आपको सहयोग मिल जाए और वो आपका कोर्ट केस जो है ख़त्म हो जाए। जो आपकी जॉब से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, जैसे व्यापार वालों का एक्सपेंड होना है, तो जो जॉब से जुड़े हुए व्यक्ति हैं उनके लिए विशेष रूप से ये प्रसिद्धि लेकर आपके जीवन में आने वाला है, यानी कि आपको मान सम्मान मिलने वाला है। या अगर आप किसी अगर किसी स्टेट में रहते थे या आप दूर किसी जगह पर वास कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपकी घर में वापसी हो जाए, अपने नेटिव प्लेस पर आके आप कोई कोई कार्य कर पाएँ या वहाँ पर आपको ट्रांसफ़र मिल जाए, तो इस सप्ताह वो आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है और आप वापसी अपने जन्म स्थान की ओर प्रस्थान कर पाएंगे। अब बात करते हैं कुंभ राशि के जातकों के लिए। तो कुंभ राशि के जातकों के लिए सप्ताह मिला जुला रहने वाला है। प्रोफेशनल दृष्टि से ठीक रहेगा, फाइनेंशियल दृष्टि से ठीक रहेगा, यार दोस्तों के साथ भी ठीक रहेगा, संतान पक्ष से भी ठीक रहेगा। लेकिन अगर आपका कोई भी मतभेद अपने जीवन साथी के साथ है तो आप यकीन मान के चलिए, अगर वहाँ पर आपने थोड़ा भी रिएक्शन दिया तो वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा नकारात्मक रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं और अलगाव तक की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। क्योंकि जिस प्रकार का अभी समय चल रहा है, आप देखेंगे कि आपकी पर्सनैलिटी में काफ़ी ज़्यादा आप रिएक्टिव महसूस करेंगे अपने आप को और आपको ऐसा लगेगा कि आप अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, विशेषकर जब आप किसी से वार्तालाप कर रहे हैं, जब आप कम्युनिकेशन कर रहे हैं। तो ऐसा होने की वजह से और उसका सबसे ज़्यादा नकारात्मक रिजल्ट आपके वैवाहिक जीवन पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। आपकी गृहस्थी जो है बिखरती हुई नजर आ रही है। तो आपको विशेष रूप से इस सप्ताह कंट्रोल में रहने की आवश्यकता है, अदरवाइज तो वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा नकारात्मक रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इन सब से बचने के लिए आपको नित्य प्रतिदिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ जरूर करना चाहिए ताकि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की, खासकर गृहस्थ जीवन में कोई नकारात्मक रिजल्ट आपको देखने को ना मिले। तो कुंभ राशि वालों के लिए इस सप्ताह विष्णु सहस्त्र नाम करना अनिवार्य रूप से जरूरी है। अब बात करते हैं मीन राशि के जातकों के लिए। तो मीन राशि के जातकों के लिए इस सप्ताह मिला जुला रिजल्ट लेके आएगा। सबसे पहले तो आप अगर चाहते हैं कोई वाहन खरीदना तो वो आप इस सप्ताह डेफिनेटली खरीद पाएंगे, आपकी वो इच्छा जरूर पूर्ण हो पाएगी। इसके साथ साथ अगर अभी तक आपको संतान नहीं हुआ है और आप प्लानिंग कर रहे हैं और कंसीव अभी तक नहीं हुआ था तो वो आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है इस सप्ताह और वो आपकी प्लानिंग कंप्लीट हो सकती है, तो वहाँ पर भी आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। इसके साथ साथ अगर आप प्रोफेशनल लाइफ से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, यानी कि कोई आप अपना कार्य करते हैं, जॉब नहीं करते हैं लेकिन कोई अपना कार्य करते हैं, तो वहाँ पर अभी आपको किसी भी प्रकार के एक्सपेंड से, किसी भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट से अभी आपको बचने की आवश्यकता है। अगर ऐसे समय में आप कोई एक्सपेंड करने की सोच रहे हैं तो अभी उसको टाला जाए। अगर ऐसे समय में आप एक्सपेंड कर लेते हैं तो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्रेशर आने वाला है और आगे चल के आपको पछताना पड़ सकता है। इसके साथ साथ किसी भी प्रकार की कोई पार्टनरशिप इस सप्ताह आपको ना करने की सलाह दी जाती है। अगर किसी भी प्रकार की आप पार्टनरशिप इस सप्ताह अपने कार्य में करते हैं तो वो भी आपको नकारात्मक रिजल्ट लेके आएगी, यानी कि वो लंबे समय तक नहीं चल पाएगी। तो मीन राशि के जातकों को अपने व्यवसाय को लेकर विशेष रूप से सावधान रहने की आवश्यकता है।